हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज मैं लेके आया हूँ कुछ न्यू इन्फॉर्मेशन। 2023 में आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट रिक्वायर हैं एम्बेसी के लिए। तो दोस्तों, मैं आज बताता हूँ फुल इन्फॉर्मेशन। जो भी दोस्त नए जुड़े हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन बटन दबाएँ और न्यू इन्फॉर्मेशन मेरे चैनल के द्वारा पाते रहें। तो दोस्तों, आज मैं स्टार्ट कर रहा हूँ कि 2023 में कौन कौन से डॉक्यूमेंट रिक्वायर हैं Polend visa के लिए, work permit के लिए। तो दोस्तों, जैसे आप work permit अप्लाई करते हैं तो आपको सिर्फ सीवी और मेरी, अगर से मेरे तरफ से अप्लाई करते हो, मेरे मेरे थ्रू अप्लाई करते हो तो सीवी और पासपोर्ट फ्रंट और बैक स्कैन चाहिए। उसके बाद दो महीने बाद आपका work permit आ जाएगा। Work permit दो महीने के बाद आने के बाद आपको एम्बेसी में अपॉइंटमेंट लेना है, वो भी वीएफएस के थ्रू। वीएफएस अपॉइंटमेंट लेने के बाद आपको डॉक्यूमेंट आपकी तरफ से कौन-कौन से रेडी करने हैं। तो दोस्तों, मैं आज बताता हूँ कौन-कौन से रेडी करने हैं आपको डॉक्यूमेंट। आपके डॉक्यूमेंट रहेंगे, पहला आपका एप्लीकेशन फॉर्म, दूसरा आपका पीसीसी, तीसरा आपका इंश्योरेंस, चौथा डमी टिकट, पांचवा application form, embassy application form जो ऑनलाइन भरते हैं, छठवां आपकी दो photo, thirty five, forty five, eighty percent face, और आपका रहेगा अगर से आप एफिडेविट लगाते हो तो आप एफिडेविट लगा सकते हो, आपका मैरिज सर्टिफिकेट लगा सकते हो, आपका बर्थ सर्टिफिकेट लगा सकते हो सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट के लिए, और आपका पासपोर्ट जो है फ्रंट और बैक स्कैन होना चाहिए, और इसमें कोई अपोस्टल नहीं, कोई कुछ नहीं। तो दोस्तों, मैंने ये सारी और आपका जो ओरिजिनल work permit आया है और प्लस आपके जो कंपनी के एडिशनल डॉक्यूमेंट आए हैं आपके पास, तो आप ये डॉक्यूमेंट ऑल कलेक्ट करके एक फ़ाइल बना के आपकी चेक लिस्ट कॉमन है, चेक लिस्ट जो है कंपलसरी रहेगी, उसमें सारे डॉक्यूमेंट का क्लिक करके अपना नाम और आप अपना पासपोर्ट का नंबर जो भी है साइन करके उसको अटैच कर सकते हैं दोस्तों। और अटैच करने के बाद एक फ़ाइल बना के कवर लेटर सीवी फ्रंट में डाल के ये सारे लगा के आपको रेडी करना है, और फ़ोटो उसमें ना लगाएं, साइड में फ़ोटो स्लैप स्टेपलर मार दें, जिसमें से उनको जब ज़रूरत होगी तो आपकी फ़ोटो लेके वो फ़ोटो इसीलिए ली जाती हैं कि वो स्कैन करके और वो जो वीज़ा मिलता है उसमें फ़ोटो ऐड करके आपके स्टिकर वीज़ा लगता है। तो दोस्तों इसमें प्रोसेस टाइम है ट्वेंटी वन वर्किंग डेज़ रहता है। किसी किसी को सात दिन में वीज़ा मिलता है, किसी को पाँच दिन में, किसी को पूरा इक्कीस दिन लग जाता है। तो दोस्तों इतना टाइम लगता है। और 2023 का यही है न्यू जो भी डॉक्यूमेंट है यही है। और कभी-कभी क्या है, दिल्ली साइड से अगर से आप अप्लाई करते हो तो बैंक स्टेटमेंट नहीं लगेगा, और मुंबई साइड से करते हो तो किसी को माँगता है तो किसी को नहीं माँगता। ये भी है, कंपलसरी तो है नहीं। अगर से आपके सारे डॉक्यूमेंट है और कंपनी आपको सब चीज़ प्रोवाइड कर रही है तो आपको बैंक स्टेटमेंट की ज़रूरत नहीं है। अगर से आपको कंपनी कुछ ही चीज़ दे रही है तो आपको तीन लाख तक आपको लगभग पाँच पाँच हज़ार यूरो लगभग आपको शो कराना पड़ेगा बैंक स्टेटमेंट। बैंक स्टेटमेंट जो है तीन साल, सॉरी, तीन महीने का रहना चाहिए, तीन महीने का। और अगर से बैंक स्टेटमेंट नहीं है तो आप सर्टिफिकेट लगा सकते हो। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।